जैसे अगे आप यहाँ देख पा रहे हैं हमारे पास एक सिंपल एक्वेशन है एक्स प्लस दू बराबर पांच आएए हम इस सिंपल एक्वेशन को इस तरह दू की मदद से हल करने का प्रयास करते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास यह तराजू है और इसके दोने भाग इस वक्त बराबर हैं हमारी इक्वेशन थी एक्स प्लस दू बराबर पांच इसके लिए मैं इस तराजू के एक भाग में मेरे पास कुछ कंचे हैं एक भाग में एक और दो कंचे पांच कंचे टालगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, आपने देखा, क्यूंकि एक तरफ पांच कंचे और दूसरी तरफ दो कंचे हैं, तो तराजू पांच कंचो के तरफ जुग्या, हमारी equation है, x प्लस दो बराबर पांच, पांच तो यहाँ है, दो के साथ है x, यानि इसमें कुछ और देगा, तो यह दोनो equation बराबर होंगी, आएए, हम देखते हैं, इसमें कितने कंचे डालने पर, यह तराजू फिर से पराबरी पर आता है, कुछ कंचे मैं अपने हाथ में लेता हूँ, और एक एक करके इस कंचो के डालो, एक, दो, तीन, आपने देखा, जैसे ही हमने, इसमें तीन कंचे डाले, यह दोने कराजू फिर से बराबर हो गए, इसका अर्थ यह है, कि जो हमारी इक्वेशन थी, एक, प्लस दो, बराबर पांच, वह तीन कंचे डाले से बैलंस होती है, यानि दोने फाल बराबर होते हैं इसका अर्थ यह है कि तीन कंचों से ही यह बराबर हुआ इसलिए X का मान होगा तीन आएए हम इसे लिखित रूप में भी देखते हैं यह है X प्लस दो बराबर पांच पांच X जैसे कि आपने अभी तराजों में देखा कि X का माना आएगा तीन यानि तीन प्लस दो पांच और यहां भी है पांच तो देखें आपने Linear Equations जैसा एक टॉपिक हम कितनी सरलता से कंचों की मदद से सीख सकते हैं इसी प्रकार से और भी गरिक की या Simple Equations की कई सारी प्रॉब्लम्स हम इस छोटे से तराजु में कंचे रखने से ही सीख जाएंगे कंचे ठाजूं ऑप है ... हम फप्रेख लागे झाल झाल